नमस्कार, News1 India देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋतु। चलो बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। इंदौर में आज प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन होगा, जिसमें खुद प्रवासी भारतीय दिवस आयोजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होंगे। कई मायनों में ये आयोजन खास होने वाला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें शिरकत करते हुए दिखाई देंगे और ऐसे में आज ये बड़ा कार्यक्रम प्रवासी भारतीय दिवस के मौके पर। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, इंदौर दौरे पर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जहां पर भारतीय दिवस पर भव्य आयोजन किया गया है और उसमें खुद शिरकत करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आखिर इस दिन की विशेषता क्या है, ये भी खासतौर पर जाना जाना चाहिए। प्रवासी दिवस की तैयारियां जारी थी पहले से ही और आज आठ जनवरी को, नौ जनवरी को आज ये भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जा रहा है। बीते दिन इसकी शुरुआत हुई थी, आठ जनवरी से इसकी तैयारियां शुरू हो गई थी और अब जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शिरकत करेंगे। उसी से जुड़े हुए इंदौर यात्रा, इंदौर का दौरा आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। कोविड महामारी के कारण देश में चार साल बाद प्रवासी भारतीय सम्मेलन का आज आयोजन हो रहा है। कई मायनों में महत्वपूर्ण होगा। आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर में है, जहां दुनिया भर का ग्लैमर देखने को मिलेगा। सम्मेलन को लेकर देशवासी और एन आर आई दोनों ही काफी उत्साहित दिखाई दे रहे हैं। लेकिन क्या प्रवासी भारतीय दिवस क्यों मनाया जाता है, इस पर भी खास मंथन होता है। लोग जानना चाहते हैं प्रवासी दिवस आखिर है क्या, प्रवासी दिवस का उद्देश्य, वर्ष दो हज़ार तेईस की थीम क्या है। आपको बता दें कि भारतीय प्रवासी दिवस मनाने की घोषणा तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने वर्ष दो हज़ार दो में की थी।